देखो बच्चो बेसिकली क्या होता है कि business studies में कुछ questions ऐसे होते जो जाए तर आप लोग के exams में repeat होते हैं चाहे वो internal exam हो या फिर वो board exam हो तो आज मैं आपको बताऊंगा nature and significance of management से most important questions My name is Sarge Thapar, I am a postgraduate teacher and let's start देखो बच्चो important questions बताने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि CBSC ने इस साल बोला है कि इस साल जो paper होगा उसमें CBQ competency-based questions जाहतर होगे तो competency-based questions को आपको जादा से जादा practice करना है ताकि जो आपका score है वो maximize हो जाए उसके लिए यहाँ पे आप लोगे पास है यह most likely लिए CBSC question bank इसके अंदर आपको competency-based questions मिलेंगे complete explanations सारे में से की उसकी case-based questions है अजर्शन रिजन questions है प्रिवेस एर बोड एक्जाम का question paper भी इसके अंदर आपको मिल जाएगा Oswald का बेसी के लिए रहने वाले मैं आपको दिखाता हूँ कि किस टैप के questions इसमें रहने वाले हैं इस टैप से question रहेंगे question के साथ आपको option मिलेंगे और आपको answer के साथ explanation मिलेगी हर एक question में आपको answer मिलेगा explanation मिलेगी business studies के लिए सारे के सारे इसमें chapters आप लोगे included हैं सारे chapters included हैं CBQ इसके अंदर प्रेज़ेंट हैं आपके लिए MCQ हैं competency-based questions है multiple choice questions हैं और हर तरह के questions है जो कि आप लोग के board exam में आप लोगों से पूछे जा सकते link मैं आपको नीचे description में दूँगा इसका आप लोग जाके इसको ले सकते हो business studies का question में हैं कि रहने वाला है most important questions इसके अंदर सारे के सारे इंग लिंक मैं नीचे आपको description दे रहा हूँ आप लोग जाके इसको ले सकते हो अब आते बच्छों हम लोग nature and significance of management के important questions के उपर पहला जो important question रहने वाला है वह explain the characteristics of management कई बार ही question board exam में पूछा गया है internal exams में question आता है board exam में आता है usually question कई बार आप लोगों से पूछा जाता है कि बताओ characteristics कौनकों से होते है management के ठीक है second important question differentiate between efficiency and effectiveness with examples आपको बताना है कि efficiency के और effectiveness के और साथ मैं आपको इसके examples भी बताने है third important question ने explain the levels of management with their function तीनों level of management को आपको बताना है चाहे वो टॉप लेवल है चाहे वो मिडल लेवल है या वो लोवर लेवल है तीक है तीनों लेवल के बताना है आपको की तीनों लेवल बेसिकली होते क्या है कोनकों से लोग इसमें इंक्लूड होते हैं और इनके क्या-क्या functions रहते हैं फॉर्ट इंपोर्टेंट कोशन है वाय कोडिनेशन इजन असेंशल component of any business और एनी टाइप आफ मैनेजमेंट तो बेसिकली कोडिनेशन के साथ बताना है अगर है तो भी रिजन बता और नहीं है तो भी आपको वैलिट रिजन इसके लिए देने होंगे इजए अगर्ट है एक शरी हैं उसके दो और यह लेवल आपको बताना Set में बूझ आपको बाताना है साथ में सब्सी के दो बताने होंगा उइंवा फॉट्संग पूच्छल कर को के क्रेंदे साथ में आप लोग औस्वाल का कोशन बैंक ले सकते हो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है आप लोग जाके उसको ले लो बहुत सही चीज़ है वह कॉंपिटेंसी बेस्ट कोशन जांज हर तरह के कोशन आप लोग के वहां से हो जाएंगे अगर आप लोग चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में लागे बैल एकन को प्रेस कर देना ताकि लेटेस्ट वीडियो और अपडेक्स आप लोग अपस